आज हर गर में एक डियाविटीज एक आम प्रॉब्लम हो चुका है तो आज हमारे बगल में एक डियाविटीज के एक पेशेंट बैठ होगी लिएता आई उन्हीं के मुसे सुनते क्यों क्या प्रॉब्लम्स था उनको इसका क्या सलूशन्स विला तो हलो आंटी तो आपको यह डियाविटीज का प्रॉब्लम कितने साल से था नौ साल से था नौ साल से प्रॉब्लम्स था तो अपने के डॉक्टर को दिखाया इस प्रॉब्लम्स को लेकर हाँ बहुत से नहीं कलकटा दिखाय दवा भी ले रहा है था इमाज फ़रक नहीं पर रहा है लेकिन जब नोनी गोल यूज करना पर चाल गोला तो लेखने दो धाइ मैना से देखे लिखे नोर्मन राइवेटी से ऩुटे कितना अल्मुस्ट खर्ष पड़ाता हूँ पर मन 5,000 का कर्ष बढ़ता चाहा तो यह नोनी लेने के बाद आपको क्या असर हुआ क्या आपके चरी में चेंजेस आया नोनी को लेने के बाद तो फिर डाइबेटीस पी चेल कराया शुगर जिरिन पहले का रिपोर्ट से अभी का रिपोर्ट बहुत ज़्यादा पहले आप आप ऐसा डाइबेटीस का सुगर का नॉर्मल हो जाएगा नहीं ऐसा नहीं को लेने के बाद देखे जित किये तो बरा मेरा बहुत सा सुगर नॉर्मल हो गया तो ऐसा कभी पहले बाद है कि आपने दवाई रेगुलर विसिश में यूज किया और आपका नॉर्मल हुआ हु तो आपको क्या रहता आँटी जिनको गुटने का प्रॉब्लम है और जिनको सुगर कर बाल उनको यह लेना चाहिए तो आँटी के मुझसे सुना कि डाइबेटीस इनका जो नौ साल से प्रॉब्लम था लास्ट्रूमल में इसका क्या चेंजिस आया तो डेपिनेटी जिनको अज़के हथ तो प्रॉब्लम है जरूर आप इसको स्कुमाल कीजिए आप के ऊंको स्कुमाल करने के रिकमेंट करेंगी हाँ जिसको डाइबेटीस है उनको एल जादा अबकर लेना चाहिए इसे जहना रहत निंगा है अच्वर लेबल भाल है तैंक्यू सो मच आईज़